क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम हुम दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। सिद्ध साधक परिवार में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस साधना वाले कड़ी में हम बात करेंगे तथा पूर्ण साधना विधान देंगे शूलिनी साधना के विषय में, जो है शीघ्र मनोकामना सिद्धि प्रदायक और शत्रु संहारक। आप जानते होंगे भगवती दुर्गा जी के नौ रूपों में शूलिनी का सर्वाधिक महत्व है। महाशैव तंत्र में बताया गया है कि जीवन में एक बार अवश्य ही शूलिनी साधना सभी को संपन्न करने चाहिए, जिससे बाकी जीवन के समस्त पाप, रोग, शोक, दुख, दारिद्र्य समाप्त हो सके। साधना प्रयोग और इसके लाभ के विषय में जानने से पहले एक बात आप गांठ बांध लें, ये साधना की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यह एक मनोकामना सिद्धि प्रदायक साधना है। साधक जो इच्छा लेकर साधना में बैठता है, यह साधना समाप्त होते होते या साधना समाप्ति के कुछ दिनों के बाद उसका मनोरथ अवश्य ही पूर्ण हो जाता है। इस साधना के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समय पुष्य नक्षत्र है। जिनको नहीं पता वो हमसे संपर्क करें, उनको बता दिया जाएगा। दो दिनों में इस साधना को संपन्न कर साधक अपने मन की इच्छा पूर्ण कर सकते हैं। और अगर आप देखेंगे कितने सारे तंत्र ग्रंथों में वर्णित शूलिनी साधना के बहुत सारे लाभ बताए गए हैं। अगर योगिनी तंत्र में आप देखें, इस साधना को संपन्न करने के नौ विशेष लाभ बताए गए हैं। जो पहला है शत्रु पर पूर्ण रूप से विजय प्राप्त करना, दूसरा है मुकदमा में शीघ्र और अनुकूल परिणाम प्राप्त करना, तीसरा है मनोवांछित व्यक्ति या स्त्री से विवाह संपन्न होना, चौथा है रुका हुआ पैसा प्राप्त हो जाना या ऋण मुक्त हो जाना, पांचवा है जीवन के सारे पापों का नाश हो जाना, छठा है भगवती दुर्गा जी के साक्षात दर्शन होना, और सातवां है समस्त प्रकार के रोगों को समाप्त करने के लिए और पूर्ण आयु को भोग करने के लिए इस साधना को भी संपन्न करने चाहिए। आठवां है मनोनुकूल और मनोवांछित कार्य की सफलता के लिए, और जो नौवां लाभ है वो है प्रत्येक प्रकार की साधना में सफलता प्राप्त करने के लिए इस साधना को संपन्न करना अत्यंत ही आवश्यक है। अगर मेरा माने तो मेरे अनुभव में यह आया है आज तक कि यदि साधक को किसी भी प्रकार की बाधा, परेशानी अथवा अड़चन हो या कोई कार्य सिद्ध नहीं हो रहा हो या प्रयत्न करने पर भी हम जिस प्रकार से चाहें उस प्रकार से कार्य सफल नहीं हो रहा हो, तो यह साधना अपने आप में एक अद्भुत सिद्धिदायक और तीक्ष्ण सफलतादायक साधना है। वास्तव में ही जब जब मेरे भी जीवन में किसी प्रकार की बाधा या अड़चन आए हैं, मुझे हाथों हाथ अनुकूल परिणाम प्राप्त हुए हैं, चाहे वो राज्य संकट हो, राज्य बाधा हो, रोग निवारण, शत्रुओं पर विजय और मनोवांछित कार्य सिद्धि के लिए ये साधना सर्वाधिक उपयुक्त है। अब बात करेंगे साधना के समय के विषय में। यूं तो इस साधना को कभी भी संपन्न किया जा सकता है, परंतु यदि इसका समापन पुष्य नक्षत्र के दिन हो तो सर्वाधिक उपयुक्त रहता है। अगर आप इस पुष्य नक्षत्र को संपन्न नहीं कर सकें तो इस साधना को अभिष्ट सिद्धि दिवस को भी आप प्रारंभ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं साधना सामग्री के विषय में कि इस साध-, इस तीक्ष्ण सफलतादायक साधना के लिए कौन से कौन से सामग्रियां आपको आवश्यक होंगे। अगर आप शास्त्रों के देखें तो साधना स्थल शुद्ध और पवित्र करने के लिए गंगा जल से धो लेना चाहिए या शुद्ध पानी से पवित्र कर लेना चाहिए। फिर साधना स्थल पर ही लकड़ी के बाजोट पर लाल वस्त्र बिछाकर उसके मध्य में चावल की ढेरी पर एक दीपक लगाना चाहिए। यह दीपक इस प्रकार का हो जिसकी आठ बत्तियां हों, अर्थात पीपल या मिट्टी के एक ही दीपक में एक साथ आठ बत्तियां लगानी चाहिए, जो अष्ट दुर्गाओं का प्रतीक है। पूरा मंत्र जप इसी दीपक पर ध्यान केंद्रित करके ही करना है। उस बाजोट पर बीच में यह दीपक स्थापित हो और बाजोट के चारों कोनों पर चार चावल की ढेरियां बनाकर प्रत्येक ढेरी पर एक एक सुपारी रखें। ये सभी महावीर हैं जो कि कार्य सिद्धि में पूर्ण सहायक होते हैं। फिर दीपक के दाहिने ओर गणेश जी और बाईं ओर क्षेत्रपाल जी को स्थापित करना चाहिए। इसकी स्थापना भी चावलों के ढेरी बनाकर उस पर सुपारी रखकर गणेश जी या क्षेत्रपाल जी का भावना मन में रखते हुए उनकी स्थापना करनी चाहिए। इसके बाद दीपक और साधक के बीच में उस लकड़ी के बाजोट पर ही एक पात्र में शूलिनी यंत्र जो प्राण प्रतिष्ठित हो और पूर्ण चैतन्य युक्त हो, वैसा आपको यंत्र कहीं अगर बाहर शूलिनी यंत्र मिले बाजार में, उसको ला के हमसे विधि पूछ के आप उसको कर सकते हैं, या आप सिद्ध साधक परिवार परिवार से शूलिनी यंत्र को मंगा सकते हैं, उनकी स्थापना करें। ये मत ये तंत्र ताबीज के आकार के होते हैं। इसके अलावा जलपात्र, केसर, कुमकुम, अक्षत, नारियल, पुष्प, फल और नैवेद्य पहले से ही ला कर रख देना चाहिए। दीपक में शुद्ध घृत का प्रयोग करना चाहिए। अब बात करते हैं साधना विधान के विषय में, कैसे इस साधना को सफलतापूर्वक हम संपन्न कर सकें। साधना क्रम भी बात करेंगे। अब पहले साधक क्या करे, स्नान के पश्चात शुद्ध वस्त्र धारण कर पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके बैठ जाएं और फिर सर्वप्रथम कुमकुम तथा केसर को मिलाकर दीपक का पूजा करें। दीपक का पूजा इस मंत्र से होना चाहिए। ओम नमो भगवती दीप ज्योति त्रिकोण संस्थे अखंड ज्योति अखंड त्रिकोटि देवता मालिनी निर्मल अर्धरात्रि निगम स्तुते ज्वाला मालिनी दीप ज्योति सर्वकार्य सिद्धिम कुरु कुरु नमः। अब इसके बाद दीपक की जो आठ बत्तियां लगी हुई हैं उन अष्ट सिद्धियों की पूजा पुष्पों के माध्यम से करें और प्रत्येक सिद्धि को तीन तीन पुष्प समर्पित करें। इस प्रकार चौबीस पुष्प समर्पित किए जाते हैं। और जो आठ मंत्र हैं वो मंत्र है ओम श्री ह्रीं अणिमा सिद्धय नमः, ओम श्रीं ह्रीं गरिमा सिद्धय नमः, ओम श्रीं ह्रीं महिमा सिद्धय नमः, ओम श्रीं ह्रीं लघिमा सिद्धय नमः, ओम श्री ह्रीं प्राप्ति सिद्धय नमः, ओम श्री ह्रीं प्रकाम्य सिद्धय नमः, ओम श्रीं ह्रीं ईशिताय नम सिद्धय नमः, ओम श्री ह्रीं वासिताय सिद्धय नमः। इसके बाद शेष तीन पुष्प पात्र में स्थापित यंत्र के सामने जो मंत्र बताएंगे वो मंत्र को उच्चारण करते हुए समर्पित करें। मंत्र ऐसा है, ओम ह्रीं श्रीं सर्वसिद्धिदात्रै नमः। इसके बाद जो यंत्र स्थापित किया हुआ है उसके नैऋत्य कोण में एक चावल की ढेरी बनाकर उस पर महासिंह का आवाहन मंत्र से करें और महासिंह, इसको याद रखें, महासिंह का आवाहन मंत्र से करें। और महासिंह आवाहन का मंत्र ऐसा है, ओम आम वज्रनख वज्रद्रष्टा युद्धाय महासिंहाय हुम फट नमः। इस प्रकार पूजन कर साधक अपने गुरुजी, जहाँ से आपने गुरु दीक्षा लिए हों, जो सिद्ध साधक परिवार से दीक्षित हों, वो हमारे गुरुदेव जी का वो पूजन करें।
या उनका फोटो को, उनका कोई पादुका हो उनके पास तो उनको स्थापित करें। और जो सिद्ध साधक परिवार से दीक्षित नहीं है और कहीं से दीक्षित हैं, वो अपने गुरुदेव जी का चित्र को स्थापित कर उनका संक्षिप्त पूजन करें। गुरु चरणों का ध्यान कर यह इच्छा प्रकट करें कि उसे शूलिनी साधना में सिद्धि प्राप्त हो। इसके सामने जो दीपक लगा हुआ है, उस दीपक के सामने वाली ज्योति पर शूलिनी दुर्गा जी का ध्यान करें। और शूलिनी दुर्गा जी का ध्यान मंत्र ऐसा है, बिभ्राणाम शूलबाणाम असि हरि परिधाम चापोपासान गदाभ्य वंदे सिंहारूढ़ाम मम जननी ममहम श्रद्धया वीरभद्राम ऐसां माता समेषां सुरमुनि विनुता शत्रु संहार दक्षा नत्या वृद्धा वियुद्धा जलयुत्तु संतत मामकम चित्तदीपम। और इसके पश्चात आपको विशेष चिंतन करने हैं। साधक को दीपक के सामने की ज्योति में दृष्टि रखते हुए, मानो जैसे त्राटक करते हुए, यह ध्यान तब तक करते रहना चाहिए जब तक कि दीपक में भगवती शूलिनी जी के दर्शन आपको ना हो जाए। इसको याद रखें। इसके लिए यदि साधक चाहें तो त्रिशूल के आकार का दीपक तैयार करवा सकते हैं और एक ही दीपक में जो आठ बत्तियां लगाई जाती हैं उनमें बाकी बत्तियां भले ही धीमी गति से प्रज्वलित हों, पर सामने जो दीपक शिखा है वो रुई को मोटी बाती हो जिसमें कि लौ थोड़ी ऊंची उठी हुई रह सके और उसमें भगवती शूलिनी जी का साक्षात दर्शन आपको हो सके। दर्शन आपको होंगे ही होंगे, ये हमारा दावा है। कई साधकों को तो ग्यारह बार या इक्कीस बार ध्यान करने पर ही दर्शन या ज्वाला रूप में प्रकाश दिखाई दे जाता है। अतः साधकों को पूर्ण मनोयोग पूर्वक इस ध्यान का उच्चारण करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस बार उच्चारण किया जा सकता है, इक्कीस बार से ज़्यादा नहीं। उसके पश्चात ये साधना आप रात्रि को या दिन को कभी भी संपन्न कर सकते हैं। इसके बाद साधक को चाहिए कि वह एक सौ आठ माला मंत्र जाप करें। इसमें दो विधान है। साधक एक ही रात में एक सौ आठ माला मंत्र का जाप करें या पहले दिन चौवन माला मंत्र जाप करें और शेष दूसरे दिन चौवन माला मंत्र का जाप कर साधना को पूर्णता प्रदान करें। यह मंत्र जप शक्ति माला से करना चाहिए। शक्ति माला से आपको सिद्ध साधक परिवार में आसानी से शक्ति माला मिल सकते हैं। फिर दूसरे दिन भी साधक मंत्र जाप कर सकता है, पर दिन को ही मंत्र जाप करना चाहिए और मंत्र जाप के बाद एक सौ आठ आहुतियाँ मूल मंत्र की दी जानी चाहिए। किसी पात्र में अग्नि जी को स्थापित कर एक पात्र में तिल, चावल, शहद, गुड़ और राई मिलाकर उसमें घी डालकर मूल मंत्र के साथ एक सौ आठ आहुतियाँ दी जानी चाहिए। और मूल मंत्र क्या है? मूल मंत्र कोई चूक नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तीक्ष्ण प्रयोग वाला साधना है, इसमें कोई चूक मंत्र में उच्चारण में नहीं होने चाहिए। इसको एक एक करके हम कह रहे हैं, आप इसको लिख के रख लें। मूल मंत्र ऐसा है, ओम ऐं श्रीं क्लीं ह्रीं क्षुं दुम दुर्गाय नमः। ओम ऐं श्रीं क्लीं ह्रीं क्षुं दुम दुर्गाय नमः। दूसरे दिन जब मंत्र जब पूरा हो जाए तब तक अखंड दीपक जलता रहना चाहिए। साधक प्रथम दिन रात्रि को साधना प्रारंभ करें और दूसरे दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर शेष मंत्र जप संपन्न कर एक सौ आठ आहुतियाँ पूरी कर दें। इस प्रकार से यह साधना संपन्न हो जाते हैं। साधना संपन्न करने के बाद यदि संभव हो तो किसी ब्राह्मण के यहाँ भोजन सामग्री भिजवा देनी चाहिए अथवा किसी कुंवारी कन्या को घर में बुलाकर उसे भोजन कराकर यथोचित वस्त्र दक्षिणा आदि प्रदान करनी चाहिए। यदि यह संभव न हो तो किसी भी मंदिर में जाकर, कोई भी माता जी का मंदिर में जाकर संक्षिप्त भेंट करके साधना संपन्न माननी चाहिए। इसके बाद इस यंत्र को धागों में पिरोकर अपने गले में बांध लेना चाहिए या पूजा स्थान में रख देना चाहिए। दीपक में धीरे धीरे घी समाप्त होने पर अपने आप विसर्जित होने पर उठाकर एक तरफ रख दें या मिट्टी का दीपक हो तो बाहर फेंक दें। लाल वस्त्र और उन पर जो चावलों की ढेरियां बनाई थी उन सबको इसी लाल वस्त्र में ही बांधकर किसी मंदिर में रख देना चाहिए अथवा पवित्र जल तालाब में विसर्जित कर देना चाहिए। अगर मेरी माने वास्तव में शत्रु संहार, रोग निवारण, साधन सिद्धि और प्रत्यक्ष दर्शन के लिए यह पूर्ण सफल और समस्त कार्यों में सिद्धि प्रदाय साधना है। हम तो कह रहे हैं, हमसे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं सभी अपने जीवन में एक बार ना एक बार इस साधना को संपन्न करिए ही करिए। आज के लिए वीडियो इतना ही था। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का और दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय सिद्ध साधक परिवार।